जिस तरह से उन्होंने इस्तीफा दिया, एक बार फिर ये साबित कर दिया है कि जो पद को पाने के लिए, पद को हासिल करने के लिए nitish kumar किसी भी हद तक जा सकते हैं। हर डेढ़ दो साल के अंदर उनका जो।
इसके बाद भी उनका खेल यही रहेगा। चूँकि भारतीय जनता पार्टी और बिहार में कोई एक nitish kumar ऐसा लीडर नहीं है जो भाजपा के साथ लोकसभा चुनाव।
स्टेज पर लेके आने की मेहनत nitish kumar ने करी और फिर, फिर उनको ही नज़रअंदाज किया जाने लगा। और बात रही पीएम पद की, तो पीएम पद तो वो।
नमस्कार, SPN9news आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं अक्षय अग्रवाल। स्वागत है तमाम दर्शकों का इस खास पेशकश में बात सच की। अब बात यहां पर होने वाली है nitish kumar और उनके यहां पर अगले कदम को लेकर के, क्योंकि जो अब जाकर के nitish kumar ने कदम उठाया है वो कुछ हद तक यहां पर चौंकाने वाला नहीं है, क्योंकि पिछले 11 सालों में nitish kumar हर डेढ़ दो साल के अंतराल पर ऐसा करते नजर आए हैं। यहां पर कुछ दिन पहले तक जहां लग रहा था कि बिहार में एक साथ सरकार चला रही महागठबंधन में मुख्य रूप से आरजेडी और जेडीयू लोकसभा चुनावों में भी BJP को बिहार में बड़ी चुनौती देने वाली है, ये चीज मानी जा रही थी, लेकिन एकदम से nitish kumar ने कह सकते हैं कि अपना रंग दिखाते हुए फिर बाजी पलट दी और एक बार फिर अब यहां पर वे एनडीए के अंदर BJP के साथ सरकार को बनाते और चलाते नजर आने वाले हैं। इस सब के बीच यहां पर जो सियासी भूचाल बिहार में जारी है, ऐसे में nitish kumar ने राजभवन पहुंचकर राज्यपाल को अपने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा सौंप दिया है। लेकिन अब भी यहां पर कई ऐसी चीजें हैं जो nitish kumar के खिलाफ भी जा सकती है। माना तो यह जा रहा है कि जिस तरीके से nitish kumar ने अब अपना राज्यपाल को इस्तीफा सौंप दिया है, तो उसके बाद यहां पर BJP समर्थन पत्र nitish kumar को सौंपेगी और BJP के जो वर्तमान में 78 विधायक बिहार विधानसभा में है, 78 सीटें BJP के पास है, उनके समर्थन के साथ यहां BJP और जेडीयू अब सरकार चलाते नजर आएंगे। लेकिन यहां पर संभावना यह भी जताई जा रही है कि nitish kumar को झटका देते हुए BJP और आरजेडी ना हाथ मिला ले और nitish kumar जो हर डेढ़ से दो साल में बिहार में आरजेडी या BJP को झटका देते रहते हैं, इस मर्तबा nitish kumar को ना झटका लग जाए, ये संभावना जताई जा रही है। तो यहां पर यह भी सवाल भी उठ रहे हैं nitish kumar को लेकर के कि अब जिस तरीके से लोकसभा चुनावों से ठीक पहले नीतीश BJP के साथ वापसी करते नजर आ रहे हैं, तो क्या उनके लिए ये फायदे का सौदा साबित होगा या उनकी जो गाड़ी है वो और भी ज्यादा घाटे में चली जाएगी। ऐसे तमाम सवाल है nitish kumar को लेकर के और इन तमाम सवालों के जवाब न्यूज रूम में मौजूद इस समय मैं हूं और न्यूज रूम में ही मेरे साथ कई साथी हैं, उनसे जानेंगे। सबसे पहले हमारे वरिष्ठ सहयोगी हैं अमन जी। अमन जी से सवाल लेंगे कि अमन जी, यहाँ एक बार फिर से nitish kumar की जो नौका है उसका एक चप्पू यहाँ जो nitish kumar के साथ तेजस्वी यादव चलाते नजर आ रहे थे उसे एकदम से पलट दिया nitish kumar ने। अब यहाँ पर सुशील कुमार मोदी या कहें कि BJP चला रही है, क्या ये फैसला सही है? क्या लोकसभा में nitish kumar ने अपने आप को बचा लिया? क्योंकि कहा जा रहा था कि nitish kumar अगर BJP के खिलाफ महागठबंधन या इंडिया गठबंधन बिहार में चुनाव लड़ेंगे लोकसभा के, तो वहां उन्हें घाटा हो सकता है। क्या फायदे का सौदा है या घाटे का सौदा है?
देखिए बिल्कुल, और अभी तो खैर ये तय नहीं है कि कितनी सीटों पर nitish kumar लोकसभा चुनाव लड़ेंगे और क्या घाटा क्या फ़ायदा उनको होगा। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि उनके आने से जो एनडीए है खासकर बिहार में, उसके अंदर ज़रूर उथल-पुथल हो जाएगी, क्योंकि अगर देखा जाए चिराग पासवान पहले ही नाराज़ हैं, मांझी लगातार संपर्क में है इंडिया गठबंधन के, तो ऐसे में कहीं BJP के लिए प्रॉब्लम क्रिएट ना कर दें जो nitish kumar हैं। क्योंकि अगर आपको याद हो 2019 में nitish kumar यानी जेडीयू और BJP ने सेवनटीन सेवनटीन सीटों पर यानी आधे आधे के हिसाब से वहाँ पर चुनाव लड़ा था। छः सीटें उन्होंने जो कह सकते हैं कि एलजेपी के लिए छोड़ी थी, तो कुल मिलाकर ये गणित था। लेकिन आज की डेट में अगर देखा जाए तो उपेंद्र कुशवाहा भी सीटें चाह रहे हैं, मांझी भी सीटें चाह रहे हैं, इसके अलावा मुकेश सहनी जो हैं वो भी सीटें चाह रहे हैं, और अगर बात करें चिराग पासवान की, वो भी चार पाँच सीटें चाह रहे हैं। उनके चाचा जो हैं जो अलग पार्टी बनाकर बैठे हुए हैं वो भी कम से कम चार पाँच सीट चाह रहे हैं। तो ऐसे में क्या BJP जो कह सकते हैं कि जो जेडीयू है उनको सीटें देते हुए नजर आएगी जितनी लास्ट बार उनको दी थी। तो ऐसे में कई तरह के सवाल हैं जो अभी भी कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि फंसे हुए हैं और लगातार BJP ने ज़रूर इसको लेकर बात की होगी। वहीं मुख्यमंत्री को लेकर ये भी कहा जा रहा था कि चलिए अगर nitish kumar एक बार फिर से मुख्यमंत्री बन जाते हैं या BJP के समर्थन से एक बार फिर से गद्दी पर बैठ जाते हैं, तो क्या जो उप मुख्यमंत्री हैं क्या वो दोनों फिर BJP के होंगे, और होंगे तो फिर कौन लोग होंगे? क्या जो रेणु देवी का नाम सामने आ रहा था वो होंगे, मोदी सुशील मोदी मोदी होंगे, या फिर जो मांझी के बेटे का जिक्र आ रहा था वो होंगे? तो अभी कई तरह के कयासबाजियों का दौर जारी है, लेकिन फिलहाल ये लगभग तय हो गया कि nitish kumar ने एक बार फिर से बिहार के अंदर जो उथल-पुथल मचाई है उसके बाद एक बार फिर से वो सीएम की गद्दी पर बैठते हुए नजर आने वाले हैं। और साथ ही जिस तरह से उन्होंने इस्तीफा दिया, एक बार फिर ये साबित कर दिया है कि जो पद को पाने के लिए, पद को हासिल करने के लिए nitish kumar किसी भी हद तक जा सकते हैं। हर डेढ़ दो साल के अंदर उनका जो कह सकते हैं कि मोह भंग होता है, कभी BJP से कभी आरजेडी से, लेकिन मुख्यमंत्री का चेहरा जो है nitish kumar ही हमेशा नजर आते हैं। तो कुल मिलाकर आज का दिन बिहार की राजनीति के लिए एक बार फिर से बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया है। तमाम मीडिया में तमाम जगह सुर्खियां कहीं ना कहीं nitish kumar को लेकर ही, और लगातार जो जद्दोजहद थी कि क्या nitish kumar इस्तीफा देंगे और क्या BJP पहले उनको समर्थन देने का ऐलान करेगी, लेकिन फिलहाल ये कंफर्म हो गया है कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया है और राज्यपाल को इस्तीफा सौंप भी दिया है। अब क्या BJP उनके साथ आएगी या फिर यहाँ पर आरजेडी कोई बड़ा गेम करती हुई नजर आएगी? अभी कई तरह के संशय हैं जो लगातार उठ रहे हैं, लेकिन फिलहाल ये जो खबर है कि इस्तीफा दे दिया ये कंफर्म है। अब इसके बाद क्या होगा इस पे मेरे ख्याल से सबकी नजर लगी हुई है।
वाकई में नजर लगी हुई है और बात निकल करके यही आ रही है कि बिहार की सत्ता की जो ये नदी है, इसमें जो नौकाएं दो तैरती है, चाहे वो यहाँ पर एनडीए की नौका हो या यहाँ पर महागठबंधन की नौका हो। नीतीश यहाँ पर डेढ़ से दो साल एनडीए की नौका में बैठते हैं तो डेढ़ से दो साल बाद पलटते ही यहाँ पर, अ, ये महागठबंधन की नौका में सवार हो जाते हैं। अब जिस तरीके से महागठबंधन से पैर अपने पलट कर nitish kumar ने एनडीए की नौका में रख लिए हैं, तो दौलत से जानेंगे कि दौलत, क्या इसमें इंडिया गठबंधन कारण रहा है कि इंडिया गठबंधन ने ना ही नीतीश को मुख्यमंत्री से उठा करके पीएम पद के लिए दावेदार बनाया और ना ही उन्हें संयोजक का पद देने पर सहमति बनी, क्या ये कारण बना है नीतीश के पलटने का?
अ, बिल्कुल यही क- अ, यहाँ पे कारण नजर आता है कि यहाँ पर इंडिया गठबंधन की शुरुआत nitish kumar ने करी, यानी जो टीएमसी कांग्रेस आपस में मेल नहीं खाते थे उन सबको एक स्टेज पर लेके आने की मेहनत nitish kumar ने करी और फिर, फिर उनको ही नजरअंदाज किया जाने लगा। और बात रही पीएम पद की, तो पीएम पद तो वो साल 2014 से चाहते थे, इसलिए उनकी बात यहाँ पर एनडीए से बिगड़ी, क्योंकि यहाँ पर एनडीए ने यहाँ पर, अ, नरेंद्र मोदी को अपना पीएम उम्मीदवार बनाया और उसके बाद से ही ये साख गांठ बिगड़ने लगे। लेकिन उसके बाद भी उन्होंने BJP के साथ दोबारा गठबंधन किया और फिर दोबारा एनडीए में, अ, वो शामिल हो गए हैं। तो ऐसा देखा जा रहा है कि पद की लालसा में nitish kumar हर, अ, साल दो साल बाद अपनी चीज़ें बदलते हैं, अपने एथिक्स को बदलते हैं और कहीं ना कहीं यहाँ पे ये बिहार की पॉलिटिक्स को खराब करने में सबसे बड़ा हाथ यहाँ पर nitish kumar का लगता है कि सिर्फ सीएम कुर्सी के लिए या फिर किसी बड़े पद के लिए वो हमेशा यहाँ पर कई चीज़ों को कुर्बान करते हैं। और मानिए, मानिए कि बस उनको पद की ही लालसा और बाकी कोई चीज़ उनको नहीं, अ, यहाँ से लेना देना होता है, या फिर इंडिया अलायंस की जो मजबूती उन्होंने गढ़ी थी अब उन सबको भूल कर वो अपनी, अ, लोकसभा चुनाव की तैयारी कर रहे हैं, अपनी पार्टी को, अ, ज़्यादा विशाल बनाना चाहते हैं। ऐसे में कि जहां उनका लक्ष्य था कि भाजपा के खिलाफ लड़ना है, अब वो भाजपा के साथ यहाँ पर शामिल हो गए हैं।
वाकई में यहाँ पर भाजपा के खिलाफ लड़ने की जो यहाँ पर एक इरादे से nitish kumar चले थे वो भाजपा के साथ आ चुके हैं। कैसे में आखिरी सवाल यहाँ हमारे सहयोगी अबरार से लेंगे कि अबरार, जिस तरीके से लोकसभा चुनावों से ठीक पहले nitish kumar अब एनडीए के नौका में सवार होते नजर आ रहे हैं, क्या अगले साल जो बिहार विधानसभा चुनाव है वो आते ही या उनके बाद यहाँ पर वापसी यहाँ महागठबंधन की कश्ती में दिखेंगे नीतीश?
देखिए, बिल्कुल ये सुनिश्चित है और ये पहली बार nitish kumar नहीं कर रहे हैं। 2015 के विधानसभा चुनाव के बाद भी उन्होंने यही किया था, 2019 के बाद भी वही किए थे उन्होंने, और अब 2024 के बाद भी उनका खेल यही रहेगा। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी और बिहार में कोई एक nitish kumar ऐसा लीडर नहीं है जो भाजपा के साथ लोकसभा चुनाव लड़ता है और चुनाव के, अ, जो है नतीजों के तुरंत बाद फिर जो है पलटी मार देता है। जीतन राम मांझी भी वही करते हैं, अ, जो है, अ, अ, मुकेश सहनी की बात करें वो भी वही करते नजर आए थे। तो ये सिर्फ आरोप या फिर इस तरीके की बातें आप nitish kumar के साथ नहीं कर सकते। और कोई भी मजा हुआ ले-, अ, लीडर जो है वो आंकड़े जुटाता है, चूंकि राजनीति में आंकड़े मायने रखते हैं। nitish kumar को ये बात पता है कि लोकसभा चुनाव अगर वो इंडिया गठबंधन के साथ लड़ेंगे तो उनकी वो जीत, अ, जो है सुनिश्चित नहीं हो पाएगी जो भारत, भारतीय जनता पार्टी के साथ जाने से होगी। क्योंकि nitish kumar ये सोच रहे थे कि फिलहाल जो माहौल बन रहा था राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा से पहले, उससे ये एक उम्मीद जाग रही थी कि विपक्ष एक बड़ी भूमिका में आ रहा है इंडिया गठबंधन बनने के बाद से।
लेकिन जैसे ही राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा प्रतिष्ठा हुई, उसके बाद जो राजनीतिक माहौल बदला है और जिस ढंग से भारतीय जनता पार्टी ने इसको कहीं ना कहीं एक बड़े हवा की तरह जो है लोगों के दरमियान पहुंचाया है, जाहिर सी बात है कि कहीं ना कहीं इससे ध्रुवीकरण होगा और भारतीय जनता पार्टी के साथ जाने से nitish kumar को सीधे तौर पर जो है बिहार में कहीं ना कहीं 10 से जो है 15 सीट के बीच में लोकसभा चुनाव में जो है उन्हें सीटें मिल जाएगी। और जब उसके बाद वो ये जो है सुरक्षित कर लेंगे अपनी सीटों को, फिर उसके बाद 2025 के विधानसभा चुनाव में फिर से वो पलटी मारेंगे और उस समय वो लालू प्रसाद यादव के साथ जाना चाहेंगे, क्योंकि nitish kumar ही वही लीडर है जिन्होंने ये बात कही थी। जेपी नड्डा का वो बयान आपको याद होगा जब जेपी नड्डा ये कहते हुए नजर आए थे कि BJP अगर अपनी उस बड़ी रणनीति के साथ काम करना शुरू कर दे तो तमाम क्षेत्रीय दलों को वो ख़त्म कर देगी। और यही वो बयान था जब बिहार में nitish kumar भारतीय जनता पार्टी से अपना गठबंधन वापस लेकर जो है आरजेडी के साथ जाने का फैसला करते हैं। तो जब nitish kumar इस बात को मानते हैं तो जाहिर सी बात है कि वो विधानसभा चुनाव में फिर से वही फैसला लेते नजर आएंगे। तो मुझे लगता है कि nitish kumar की ये रणनीति का हिस्सा है कि लोकसभा चुनाव एनडीए के साथ लड़ो और विधानसभा चुनाव में जो है आरजेडी और कांग्रेस के साथ चले।
वाकई में यहाँ पर जो बिहार की सियासत है उसमें जो दो कश्तियां तैर रही हैं, निश्चित तौर पर nitish kumar अब यहाँ एनडीए की कश्ती में वापसी करते नजर आ रही हैं। तो वो वक्त भी अब दूर नहीं है कि nitish kumar वापसी फिर से करेंगे यहाँ पर महागठबंधन की कश्ती में। अब ऐसे में आपकी क्या कुछ राय है nitish kumar के इस कदम पर, क्योंकि नौवीं मर्तबा अब nitish kumar यहाँ मुख्यमंत्री के तौर पर बिहार में शपथ ग्रहण भी करने वाले हैं और कुछ ही घंटों में उनका शपथ ग्रहण समारोह फिर से आयोजित होने वाला है। साथ ही साथ तमाम दर्शकों को बता दें कि बिहार विधानसभा के इस कार्यकाल में nitish kumar का ये तीसरा शपथ ग्रहण समारोह होगा। क्या कुछ आपकी राय है इस पूरे मामले पर? कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल के लिए इस पेशकश में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें SPN9news।